अनुग्रह लघु मनन में आप सबों का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आपका मित्र Ajit Horo. तो मित्र, मैं धन्यवाद करता हूं प्रभु का कि आप सभी इस सीरीज से निरंतर आशीषित हो रहे हैं। निवेदन करता हूं कि निरंतर सुनिए और दूसरों को भी सुनाइए, यानी शेयर कीजिए। तो आइए चलते हैं आज के मनन में। आज के मनन के लिए जिस पद का मैंने चयन किया है वो पाया जाता है उत्पत्ति की पुस्तक, उसका बाईसवां अध्याय और उसका तेरहवां पद। और यहाँ इस तरह से लिखा हुआ है, तब इब्राहिम ने आँखें उठाई और क्या देखा कि उसके पीछे एक मेढ़ा अपने सींगों से एक झाड़ी में बझा हुआ है। सो इब्राहिम ने जाके उस मेढ़े को लिया और अपने पुत्र की संति होम बलि करके चढ़ाया। मित्र, इस घटना के बारे में आप जानते हैं। हम सभी जानते हैं कि निसंतान होने के दुख को Abraham और सारा ने जीवन भर झेला था। Abraham ने परमेश्वर की बात मानकर अपना घर, अपना परिवार, अपनी जन्मभूमि और सब कुछ छोड़ दिया था। वो मेसोपोटामिया के उर स्थान का निवासी था। सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। उसका पिता, जिसका नाम है तेरह, वहां का याजक था। समाज में उसकी भारी प्रतिष्ठा थी। लेकिन जब परमेश्वर ने उसे दर्शन दिया तो उसने सब कुछ छोड़ दिया और चल पड़ा वहां जहां का उसे पता भी नहीं था कि वो कहां जा रहा है। आइए सुनते हैं कि जब परमेश्वर ने उसे बुलाया था, ठीक जिस दिन परमेश्वर ने उसे बुलाया था, तो परमेश्वर ने क्या कहा था। उत्पत्ति बारह और उसके एक और दो में इस प्रकार से लिखा है, यहोवा ने अब्राम से कहा, अपने देश और अपनी जन्मभूमि और अपने पिता के घर को छोड़कर उस देश में चला जा जो मैं तुझे दिखाऊँगा, और मैं तुझसे एक बड़ी जाति बनाऊँगा और तुझे आशीष दूँगा, और मैं तेरा नाम बड़ा करूँगा और तू आशीष का मूल होगा। यहां ध्यान दीजिए प्यारे मित्रों कि परमेश्वर ने कहा था कि मैं तुझसे एक बड़ी जाति बनाऊँगा, यानी बुलाहट के समय ही Abraham को संतान की प्रतिज्ञा मिल गई थी। एक बात और हमें ध्यान में रखना चाहिए कि जिस समय Abraham ने घर छोड़ा वह पचहत्तर वर्ष का था। अब शुरू होता है उसका मरुभूमि में भटकना। यह भी नहीं पता कि वो कहाँ जा रहा है, बस विश्वास से चलता चला जा रहा है। मरुभूमि का जीवन आसान नहीं होता। अगर हम ध्यान से देखें तो Abraham पूरे 25 वर्ष भटकता रहा। आइए थोड़ा विचार करें कि इस समय वह क्या-क्या देख या सोच सकता था। वो सोच सकता था कि क्या मिला खुदा के पीछे चलकर। कठिनाई से भरा हुआ जीवन, तंबुओं में रहना, क्रूर मौसम, रेगिस्तानी कबीलों से लड़ाई, कहीं ठीक से रहने का ठिकाना नहीं। उसने यदि संतान भी दे दी होती तो शायद थोड़ा ठीक होता, उसका मुँह देखकर ही जी लेते, लेकिन यहाँ तो वो भी नहीं है। कहाँ गई वो प्रतिज्ञा जो उसने 25 साल पहले की थी? 25 साल तक भटकना कोई आसान बात है?
मित्र, इतनी नकारात्मक बातों को देखने के बाद यह भी हो सकता था कि वो वापस लौट जाता। शायद हम में से भी बहुत लोग लौट जाते क्योंकि 25 साल का इंतज़ार कोई छोटी बात नहीं होती है। लेकिन मित्रों, उसने इन सारी नकारात्मक बातों को ना देखा और ना किसी से सुना। और यदि उसने नकारात्मक बातों को देखा भी तो उसने एक काम किया कि वह अपने विश्वास में अडिग रहा। इब्रानियों 11 उसके आठ में इस प्रकार से लिखा है, विश्वास ही से इब्राहिम जब बुलाया गया तो आज्ञा मानकर ऐसी जगह निकल गया जिसे मिरास में लेने वाला था, और ये ना जानता था कि मैं किधर जाता हूँ, तो भी निकल गया। मित्र वचन याकूब दो और उसके तेईस में इस प्रकार से कहता है कि Abraham परमेश्वर का मित्र कहलाया। क्यों? उसने सिर्फ परमेश्वर को देखा, उसने परिस्थितियों को नहीं देखा। उसने ये नहीं सुना कि लोग क्या कह रहे हैं, उसने और भी किसी अन्य वस्तु को नहीं देखा, सिर्फ उसने परमेश्वर की ओर देखा और उसकी ओर निरंतर देखने के कारण ही वो परमेश्वर का मित्र कहलाया। मित्र, परिस्थिति कितनी भी खराब हो, उसे देखने से बेहतर परमेश्वर की प्रतिज्ञाओं को देखना है। यदि उसने बुलाया है तो वो न कभी छोड़ेगा और न कभी त्यागेगा। आइए अब मनन के अंतिम हिस्से में चलें। Abraham के जीवन में सबसे कठिन समय तब आया जब 25 वर्ष भटकने के बाद उसे संतान हुई और जब वह बड़ा होने लगा तो परमेश्वर ने उसे बलिदान के रूप में मांग लिया। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि उस समय Abraham की हालत क्या हुई होगी? शायद कोई और होता तो कहता, अब बहुत हो गया परमेश्वर, यदि लेना ही था तो दिया ही क्यों था मुझे, मुझे मंजूर नहीं है। कोई और होता तो यह देखता कि अब लौट जाना ही अच्छा है। देखिए यहां पर क्या दिखाई पड़ रहा है, हाथ में छुरा है, लड़का वेदी में बांध दिया गया है। अब क्या देखना बाकी है? लेकिन Abraham शायद कुछ और ही देख रहा था। वह परमेश्वर की प्रतिज्ञाओं को देख रहा था। वह सोच रहा था, यह बेटा यदि चला भी गया तो क्या हुआ? यदि परमेश्वर ने कहा है कि मुझसे बड़ी जाति बनाएगा तो वो अवश्य करेगा, चाहे वो जैसे भी करे। मित्र, आशीष पाना बहुत हद तक इस बात पर निर्भर करता है कि ऐसी कठिनतम परिस्थिति में हम परिस्थितियों को कैसे देखते हैं। हम समस्याओं को देखते हैं या समस्याओं पर अधिकार रखने वाले परमेश्वर को। एक कहावत है, यथा दृष्टि तथा सृष्टि। आइए अंत में देखते हैं क्या परिणाम हुआ उसके ऐसे विश्वास का। आज के आधार पद में हमने पढ़ा उत्पत्ति 22 और उसके 13 में कि जब Abraham ने आंखें उठाई तो उसने देखा एक मेढ़ा सींगों से झाड़ी में फंसा हुआ है। सो Abraham ने उसे लिया और अपने पुत्र की संति मेल बलि करके चढ़ाया।
मित्र, कटीली झाड़ी में फंसा हुआ मेढ़ा उस यीशु का प्रतिरूप था जो परमेश्वर का मेमना था और जिसके सर पर कंटीला मुकुट रखा गया था। अन्यथा कहूँ तो इस समय कहना चाहूँगा कि लगातार परमेश्वर की ओर देखने के कारण इब्राहिम ने अपने विश्वास के कारण उस यीशु के रूप को भी देख लिया था, उस मेढ़े के रूप में जो समस्त भूमंडल का प्रभु है। मत सोचिए कि सब कुछ विपरीत है। सर्वदा देखिए कि परमेश्वर आपके साथ है। आपको परमेश्वर आशीष देगा। आमीन और फिर से आमीन।